Hello friends, welcome back to the Raaj Rathore show. I am advocate Raaj Rathore. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पैरोल के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, पैरोल का मतलब होता है किसी व्यक्ति को सज़ा मिलने के बाद उसकी सज़ा की अवधि के दौरान अस्थायी रूप से यानी टेम्प्रोरी रूप से जेल से रिहा करना। फ्रेंड्स, इसे अगर मैं थोड़ा और डिटेल से समझाऊँ तो आप कुछ इस तरह से समझ सकते हैं। सपोज किसी व्यक्ति को सात साल की जेल यानी इम्प्रिजमेंट हुई है और अब वो दोषी जेल में अपनी सज़ा काट रहा है। अभी उसकी सज़ा की अवधि पूरी नहीं हुई है, लेकिन इससे पहले ही उसको टेम्प्रेरी यानी अस्थायी रूप से कुछ स्पेसिफिक समय के लिए छोड़ा जा सकता है as per the section 433 sub clause A of the CrPC. Friends, इसे ही कानूनी भाषा में पैरोल कहते हैं। अब सवाल यह है कि किसी आरोपी को पैरोल पर कब रिहा किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, किसी दोषी को पैरोल पर रिहा करने की कुछ नियम, कुछ शर्तें हैं। अगर वो उनका पालन करता है तो उसको पैरोल पर रिहा किया जा सकता है। वैसे तो फ्रेंड्स, किसी व्यक्ति को पैरोल पर छोड़ने के लिए बहुत सी शर्तें होती हैं। इन शर्तों की एक लंबी लिस्ट है। इनमें से कुछ कॉमन ये है, जो कॉमन शर्तें जो है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे किसी कैदी को पैरोल पर रिहा होने के बाद उसके पैरोल पर रिहा होने के लिए दिए गए आवेदन में जो पता उसने लिखा है उस पते को छोड़कर वो किसी अन्य पते, अन्य जगह नहीं जा सकता है, नहीं शिफ्ट हो सकता है। दूसरी शर्त यह है कि पैरोल पर रिहा होने के बाद किन्हीं अपराधियों से वो नहीं मिलेगा। तीसरी शर्त यह है कि पैरोल पर होने के बाद कैदी जुआ या सट्टा जैसा कोई गैर कानूनी गेम नहीं खेल सकता है। चौथी शर्त यह है कि सूर्यास्त होने के बाद कैदी अपने घर में ही रहेगा। अब फ्रेंड्स, आपके मन में सवाल ये हो सकता है कि पैरोल पर रिहा होने के ग्राउंड्स यानी आधार क्या-क्या हैं। फ्रेंड्स, अगर कुछ मेन ग्राउंड्स की बात करें तो मेन ग्राउंड्स ये हैं। नंबर वन, यदि कैदी के घर में कोई फंक्शन है या कोई दुर्घटना हो गई है तो उसको पैरोल पर रिहा किया जा सकता है। नंबर टू, कैदी को सज़ा मिलने से पहले का कोई सरकारी काम अधूरा रह गया है तो उसको पूरा करने के लिए कैदी पैरोल की आ, मांग कर सकता है और उसको के पैरोल पर रिहा किया जा सकता है। और फ्रेंड्स, तीसरी शर्त यह है कि और अगर कैदी किसी गंभीर रोग से पीड़ित है तो उसको इलाज के लिए पैरोल पर छोड़ा जा सकता है। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपको हमारा ये शॉर्ट वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ऐसे वीडियोस देखते रहने के लिए। Thank you so much for watching.